तो क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। इससे पहले मैंने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कराया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को भी देख लीजिए जो वन मार्क्स का होता है, और ये क्वेश्चन नंबर टू है। और क्वेश्चन नंबर टू में ए जो सेक्शन होता है आपको मालूम होना चाहिए बच्चों, ए जो सेक्शन होता है उसमें एनी टू करना रहता है। कितने क्वेश्चन करना रहता है? एनी टू क्वेश्चन करना रहता है। मैं आपको ये भी बताता चलूँ, पिछले साल जो भी मैंने क्वेश्चंस कराया था हॉट्स क्वेश्चंस, याद रखिए उसमें से बोर्ड एग्जाम में पूछा था, है ना। तो आज जो मैं कराने जा रहा हूँ ये नवनीत का प्रैक्टिस सेट है, और पिछले साल जैसे मैंने कराया और बोर्ड के एग्जाम में हॉट्स क्वेश्चन पूछा था, हॉट्स क्वेश्चन का जो अलग से मैंने प्लेलिस्ट बनाया है, आप जाइए हॉट्स क्वेश्चन भी देखिए, उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और मुझे उम्मीद है कि वो करने के बाद आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम एग्जाम में नहीं होगा बोर्ड के, ठीक है। तो चलो ये क्वेश्चन देख लेते हैं जो क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, और हम लोग ज्योमेट्री सॉल्व कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन दिया है कि टू सर्कल्स हैविंग रेडियस जो है, रेडियाई कितना दिया three point five and four point two, touch internally touch कर रहा है। उसके बाद जो भी सॉल्यूशन करना रहता है, अब इंटरनली जब टच करेगा तो क्या करना रहता है, माइनस करना रहता है, आपको मालूम होगा। बड़े वाले रेडियस में से छोटा वाला रेडियस क्या करोगे, माइनस कर दोगे। अब यहाँ पे दिया है by the theorem of touching circles the centres and the point of the contact are collinear. यहाँ लिख दो बस कोलिनियर, ठीक है। क्या होते हैं, कोलिनियर होते हैं, यानी एक सीधी लाइन पे ही होता है, ठीक है। फिगर कुछ जो भी बनता है दो सर्कल के एक सीधी लाइन के ऊपर बनता है। डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर्स क्या हो जाएगा, R two minus R one, four point two है, एक फोर पॉइंट टू था तो दूसरा वाला कितना है, यहाँ पे देख सकते हो आप थ्री पॉइंट, यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव दिया है, तो छोटा वाला थ्री पॉइंट फाइव ले लिए, तो थ्री पॉइंट फाइव माइनस कर दोगे तो कितना आ जाएगा, चार तीन है ना, साढ़े तीन हो गया, साढ़े चार, वन पॉइंट थ्री आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो वन पॉइंट थ्री आपका आंसर आ गया। बहुत आसान क्वेश्चन था, फटाफट आपने कर लिया। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखते हैं। एक्टिविटी में जो रफ का सेक्शन रहता है <clears throat> उससे कुछ लेना देना नहीं, ये जो आपका बॉक्स होता है इसी के ऊपर मार्क्स मिलते हैं, तो आपका बॉक्स जो है सही होना चाहिए, हर बॉक्स पे मार्क्स मिलेगा। ये देखो दो मार्क्स का है तो चार बॉक्स मिलेगा, एक दो तीन चार, ठीक है। हर बॉक्स पे आधा मार्क्स मिलने वाला आपको, तो सही से आंसर लिखना आप लोग। अब क्या है, साइन थीटा दिया, कितना दिया हमारे को, sine theta eleven upon sixty one दिया है, तो sine square plus cos square theta equal to कितना होता है, वन होता है, ठीक है। इसी तरह आपको और भी फॉर्मूला याद होना चाहिए, जैसे कि one plus tan square theta किसके इक्वल होता है, ये सेक स्क्वायर के इक्वल होता है, ये आपको पता होगा। इसी तरह वन माइनस, आप इसी को चेंज कर दो, इसी को चेंज कर दूंगा तो क्या बन जाएगा, sec square theta minus tan square theta one, same formula है। उसी को क्या किया हमने, टेन को उस तरफ ले गए तो क्या हो गया, एक जो हो गया अपना अकेला हो गया, तो ये फॉर्मूला बन गया। तो ये फॉर्मूला भी याद होना चाहिए आपको। एक और है इसी तरह जो होता है one plus cot square theta जो होता है, ये किसके इक्वल होता है, ये कॉसेक के इक्वल होता है, ठीक है। ये फॉर्मूला दूसरा वाला जो है ये कॉसेक इक्वल होता है। अच्छा ये कॉट उस तरफ लेके चले जाओगे तो क्या हो जाएगा, cosec square theta minus cot square theta, ठीक है, कॉट स्क्वायर थीटा हो गया, ये भी वन के इक्वल होता है। बस हमने क्या किया, कॉट को उस तरफ लेके चले गए। तो ये दो फॉर्मूले आपको याद रखना है, है ना, अगर याद है तो काम आएगा आगे चल के। दोनों फॉर्मूले हमने इस्तेमाल किए, उसमें से एक फार्मूला ये था जो हमने देख लिया। तो बच्चा लोग अगर सॉल्व करना है तो नवनीत के प्रैक्टिस सॉल्व को, जो नवनीत का प्रैक्टिस सेट है उसको अच्छे से सॉल्व करना आप लोग। अगर उसको अच्छे से सॉल्व कर लेते हो तो एग्जाम में ज़रा भी प्रॉब्लम नहीं होगा। मैथ्स के अंदर मैथ्स का पेपर आपका बहुत अच्छा जाने वाला है, ठीक है। तो नवनीत का प्रैक्टिस सेट अगर आपके पास नहीं है तो खरीद लो, मैं यही बोलूँगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर, देखो वापस से साइन गायब कर दिया इसने, तो वापस से साइन लिख दो आप, ठीक है, साइन हमने वापस लिख दिया। अब उसके बाद सॉरी यहाँ पे साइन वापस नहीं लिखने का, यहाँ पे क्या लिखेंगे, वैल्यू लिखेंगे। साइन की वैल्यू कितनी, इलेवन अपॉन सिक्सटी वन, तो लिख दिया, ठीक है। अब सिक्सटी वन देखो नीचे क्या है, सिक्सटी वन है, ये इस तरफ शिफ्ट कर दिया, ये पार्ट कहाँ लेके चले गया, उस तरफ वन के पास लेके चले गया, वन इधर था तो, और सिक्सटी वन का स्क्वायर कर दिया, three six three seven two one कर दिया। इलेवन का स्क्वायर कितना होता है, वन ट्वेंटी वन होता है। इलेवन का स्क्वायर कितना होता है, वन ट्वेंटी वन। इलेवन का स्क्वायर मतलब इलेवन को दो बार मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, कितनी बार मल्टीप्लाई करोगे, दो बार। कुछ बच्चे बोलेंगे स्क्वायर का मतलब ये होता है सर ऐसा दो से मल्टीप्लाई करो तो बाईस हो गया, तो ये क्या होता है, ये आपका रॉन्ग हो गया, ये आपका जो बच्चों रॉन्ग हो गया। इलेवन को टू से मल्टीप्लाई कर दो, ऐसा नहीं होता। तो आपको याद रखना किसी भी नंबर का स्क्वायर निकालने का मतलब उसी नंबर को उसी नंबर से क्या करना रहता है, मल्टीप्लाई करना रहता है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अब ये देखो थ्री सेवन टू वन, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, इसको मल्टीप्लाई इसके साथ करोगे, मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, three three seven two one two one minus one two one, ठीक है। तो ये वन है, इसमें से और नीचे क्या आ जाएगा, थ्री सेवन टू वन। जब ये माइनस करोगे तो कितना कितना आ जाएगा, तीन हज़ार छः सौ आ जाएगा, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद ये थर्टी सिक्स का कितना हो गया, thirty three thousand six hundred का स्क्वायर रूट कितना होता है, सिक्सटी होता है, तो ये आप क्या आ गया, इतना आ गया सिक्सटी, और थ्री सेवन टू वन का कितना होता है, सिक्सटी वन होता है। तो बहुत आसान क्वेश्चन था, सबको समझ में आ गया होगा कैसे करना है। आ, इसको अच्छे से आपको प्रैक्टिस करना है पॉज करके। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये आपको क्वेश्चन दिया है कि capacity of the water tank, volume of cylindrical tank, ये दिया। देखो ये भी क्वेश्चन बहुत मुश्किल नहीं है, आसानी से किया जा सकता है। अब volume of cylindrical tank, tank cylindrical tank का वॉल्यूम बोला है, तो यहाँ पे क्या आएगा फॉर्मूला, एच आएगा। ये हो गया आपका एच, ठीक है।
अब आगे क्या है, twenty two upon seven, two point eight, two point eight दे दिया। ये आर दो बार देखो आया था तो आर को दो बार लिख दिया, two point eight, two point eight लिख दिया। अब यहाँ पे क्या आएगा, एच की वैल्यू, एच की वैल्यू दी है हमारे पास भाई, एच की वैल्यू कितनी है, थ्री पॉइंट फाइव दी है, ठीक है। हाइट ऑफ, हाइट क्या है, हाइट कितना दिया, थ्री पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे हाइट आ गया थ्री पॉइंट फाइव। ओके, क्लियर हो गया, समझ में आया कैसे करना है। तो यहाँ पर रेडियस था, रेडियस को दो बार लिख दिया, रेडियस कितना था हमारे पास, ये रेडियस था, है ना, रेडियस कितना था टू पॉइंट एट, ये दिया हुआ क्वेश्चन के अंदर, फिर हमने ये लिख दिया। अब आगे आंसर क्या होगा सॉल्व करने के बाद, तो मुझे तो सॉल्व करना उरना है नहीं भाई, क्योंकि देखो यहाँ पे अगर मैं गौर करूँगा ना तो मुझे सॉल्व ही नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो सीधा फाइनल आंसर की तरफ देखो, क्योंकि ये सॉल्व करके कुछ आएगा, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई करके ये आना, ठीक है। तो यहाँ पे कोई नंबर था उसको आगे हज़ार से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया। हज़ार से मल्टीप्लाई करने का मतलब यहाँ पे कहीं पॉइंट रहा होगा, कितना पॉइंट रहा होगा, इधर पे थ्री पॉइंट यहाँ पे रहा होगा, देखो यहाँ पे, यहाँ पे पॉइंट हुआ होगा। तो जैसे हज़ार से मल्टीप्लाई किया, थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया, तो ये पॉइंट है ना इधर पे आ गया जीरो, जीरो के पास। अब यहाँ पे पॉइंट आ गया, इसका मतलब आगे कुछ नहीं है, तो पॉइंट यहाँ पे आ गया, तो इसका मतलब पॉइंट तीन इधर रहा होगा, यहाँ पे कोई पॉइंट रहा होगा, तो ये होगा एट सिक्स टू फोर जीरो, यहाँ पे ये रहा होगा eight six two point four zero, यहाँ पे भी eight six point two four zero. देखिए सॉल्व नहीं करना पड़ा अपने को अलग से, ये तो आप सॉल्व करके लाओगे तो वापस यही आने वाला है। आप सॉल्व कर लेना, मैंने डायरेक्ट बता दिया ट्रिक के नीचे से कैसे निकाल लिया ऊपर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ से एक्टिविटी वाले क्वेश्चन जो थे हमारे, एक्टिविटी वाले क्वेश्चन हमने खत्म कर लिया। अब यहाँ पे सॉल्व करना है क्वेश्चन नंबर टू जो है बी, इसमें से कोई फोर करना रहता है, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, आसानी से सॉल्व कर सकते हो। और अपने को फाइंड क्या करना है, एबीसी और बीसीडी का रेशो मालूम करना है। एबीसी कहाँ है, ये देखो एबीसी है, और दूसरा जो है ये है बीसीडी। इन दोनों ट्राइंगल का रेशो मालूम करना। अब दोनों ट्राइंगल के अंदर अगर आप गौर करोगे तो दो पैरेलल लाइन के बीच में, देखो एक पैरेलल लाइन ऊपर एक पैरेलल लाइन के बीच में दोनों ट्राइंगल, ठीक है। मैं लिख सकता हूं since both triangles lie between two parallel line, parallel line के बीच में ना, पैरेलल लाइंस, देयरफॉर, है ना, दोनों दो पैरेलल लाइंस के बीच में होता है, इसलिए क्या होता है जब दो पैरेलल लाइंस के बीच में होगा तो उसका हाइट क्या होगा, इक्वल होगा। देयरफॉर हाइट ऑफ ट्रायंगल, है ना, height of triangle is equal, ये हो गया।
और क्या दिया है, आ, दोनों का देखो बेस क्या है, कॉमन है। Here base is also, also common, therefore जब बेस भी कॉमन है, बेस भी सेम हो गया और हाइट भी इक्वल हो गया, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग बोल सकते हैं कि भाई दोनों ट्राइंगल का क्या होगा, एक दूसरे के इक्वल होगा, दोनों ट्राइंगल का एरिया जो होगा एक दूसरे के इक्वल होगा। तो ये होगा आपका area of triangle, area of triangle A B C is equal to होगा area of triangle A B C और B C D, B C D, ठीक है। अब ए बी, बी सी डी जो इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा, अपॉन में आ जाएगा, और यहाँ क्या बचेगा, कुछ नहीं, मतलब वन अपॉन वन बचेगा। तो यही आपका रेशियो हो गया। अब इसको फाइनली कैसे लिखना है, आप इसको फाइनली ऐसा लिख सकते हैं, area of triangle A B C और रेशियो के फॉर्म में लिखना है तो इस तरह से बना दो रेशियो का symbol, area of triangle B C D, ठीक है, बी सी डी हो गया आपका is equal to one ratio one. तो ये आपका कंप्लीट हो गया। तो मेरे ख्याल से कितना था, आ, दो मार्क्स का क्वेश्चन था, कोई चार करना था तो एक क्वेश्चन हमने कर लिया। आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो, फिर आगे बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ये रहा आपका अगला question. The sides of triangle are 7 centimetre, 24 centimetre and 25 centimetre, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले 7 का स्क्वायर ले लो, आ, 7 का नहीं, सबसे बड़ा जो साइड है उसका स्क्वायर ले लो, 25 का स्क्वायर ले लो, कितना हो गया, 25 का स्क्वायर कितना होता है, 625 होता है। इसको नंबर 1 दे दो, ठीक है ना, बहुत आसान है, पैथागोरियन ट्रिपलेट वाला है। तो यहाँ पे फिर दोनों जो रिमेनिंग साइड है उसको प्लस कर लो, जो छोटा वाला साइड इसको स्क्वायर करके प्लस कर लो, 7 का 49 होता है और 24 का कितना होता है, 576 होता है, ठीक है। 24 का स्क्वायर कितना होता है, पाँच, फाइव सेवेंटी सिक्स होता है। अब इन दोनों को प्लस करोगे कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका 625, ये नंबर 2 दे दो। फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड, ठीक है, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड क्या हो गया, यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि ये जो है आपका 25 का स्क्वायर किसके इक्वल है, 7 स्क्वायर प्लस 24 के स्क्वायर के। देयरफॉर लिख सकते हो बाय कन्वर्स, किसका कन्वर्स ऑफ पीजीटी, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप पूरा लिखना, कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम, आपको पूरा लिखना है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, याद रखिए, है ना। तो बाय कन्वर्स ऑफ पीजीटी, ठीक है, Does it form a right angle triangle, है ना, तो क्या ये राइट एंगल ट्राइंगल फॉर्म करता है या नहीं। तो हम लोग लिख सकते हैं देयरफॉर, क्या बोला है, it form a right angle triangle, तो लिख सकते हैं it forms right angle triangle, ठीक है, बस खत्म हो गया, इतना ही लिखना था आपको। चलो भाई आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ये आपका अगला क्वेश्चन दिया है। अब यहाँ पे क्या दिया है, in a figure in a circle with centre O, length of chord A B is equal to the radius of the circle. Length of A B, A B कहाँ दिख रहा है, ये ए बी है, ये किसके इक्वल है, ये जो कॉर्ड है इक्वल है रेडियस के, किसके इक्वल है, रेडियस के दिया इक्वल ना। तो मैं लिखता हूँ by given information, by given information, क्या इंफॉर्मेशन दिया हमें, हमने अभी देखा कि हमारा जो है ए बी जो है किसके इक्वल है, रेडियस के। रेडियस के आपका ए ओ, रेडियस क्या दिख रहा है आपको यहाँ पे ए ओ एक रेडियस हो गया, दूसरा रेडियस क्या है O B, A O O B, ठीक है। अब तीनों साइड इक्वल है, इसका मतलब क्या हो गया, ये जो ट्राइंगल बन रहा है रेड कलर का, ठीक है, देयरफॉर हम लोग बोल सकते हो triangle A O B is a equilateral triangle, है ना, तीनों साइड इक्वल है, इक्विलेटरल ट्राइंगल। ओके हो गया मेरे भाई, इक्विलेटरल ट्राइंगल हो गया। अब इक्विलेटरल ट्राइंगल हो गया तो हम लोग बोल सकते हैं एंगल ए ओ बी साठ डिग्री का होगा, angle of equilateral triangle, equilateral triangle, ठीक है, क्योंकि जो भी एंगल होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल का, तीनों का तीनों एंगल कितना होता है, साठ डिग्री का होता है, आपको पता होगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है, तीनों साइड इक्वल होते हैं और तीनों एंगल भी इक्वल होते हैं, और तीनों कितने के होते हैं एंगल, साठ साठ डिग्री के होते हैं, सिक्सटी सिक्सटी के होते हैं, ये हमने बता दिया। अपने को ए ओ बी फाइंड करना था, ये हमने फाइंड कर दिया। अब आर्क ए बी फाइंड करना है, मेजर आर्क ए बी, तो मैं यहाँ लिखूंगा मेजर आर्क ए बी, ये भी कितना आ जाएगा, साठ डिग्री आ जाएगा, बट यहाँ पर रीजन देना पड़ेगा आपको, ठीक है। By measure of minor arc, सीधा लिख दो measure, measure of minor arc, ठीक है। ये आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, फिर से लिख देता हूँ, measure, measure of minor arc, clear. तो ये भी आपका आ गया, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो आपका है क्वेश्चन नंबर फोर जो दिया है, कैसे करेंगे, find the coordinates of point P. Point P के कोऑर्डिनेट्स मालूम करना है। Line segment joining the points A B in the ratio दिया है टू थ्री। तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, आ, लेट कर लेते हैं, आ, ए को क्या ले लेते हैं, हमारे पास ए माइनस वन सेवन था, इसको ले लेते हैं एक्स वन वाई वन, वाई वन, फिर बी जो है हमारे पास जो है फोर माइनस थ्री दिया है, इसको ले लेता हूँ एक्स टू वाई टू ले लेता हूँ। और हमारे पास जो है एक चीज़ और ले लेते हैं, एक पॉइंट पी ले लेते हैं, पॉइंट पी में एक्स और वाई ले लेते हैं, ठीक है। पॉइंट पी का एक्स और वाई ले लेते हैं और यहाँ पे एंड करके ले लेता हूँ, रेशो को क्या ले लेता हूँ, एम और एन के रेशो को मैं ले लेता हूँ टू एंड थ्री, रेशो को क्या ले लेता हूँ, एम एन ले लेता हूँ, ठीक है। और एक पॉइंट पी ले लेता हूँ, तो पॉइंट पी जो डिवाइड करता है, है ना, जो डिवाइड कर रहा है सेगमेंट को, इसको पी ले लिया। तो यहाँ पे बाय सेक्शन फार्मूला हम लोग लगाएंगे, क्या लगाएंगे, section formula, by section formula, ठीक है। सेक्शन फार्मूला का फार्मूला क्या है, यहाँ पे देखो x लिखोगे और यहाँ लिखोगे m plus N, ऊपर क्या रहेगा, m रहेगा, उसके साथ रहेगा एक्स वन और यहाँ पे क्या रहेगा, m एक्स टू रहेगा, ठीक है। बस इतना आसान तरीका था, इसी तरह आपको करना था, ठीक है। चलिए ये फॉर्मूला आपने लिख दिया। अब उसके बाद सबको प्लस कर दो। M कितना दिया हमारे पास, m जो दिया है हमारे पास देख लो, m दो दिया है, दो हो गया, और m किसके साथ, एक्स वन, एक्स वन कितना हमारे पास, एक्स वन कितना दिया था, माइनस वन प्लस, फिर उसके बाद एक्स टू कितना दिया हमारे पास, एक्स टू जो दिया आपका फोर दिया है, m कितना लिखना है, थ्री, एक्स टू कितना दिया, फोर दिया है, तो यहाँ पे फोर लिख दिया, m plus N two plus three, ये हो गया आपका। आगे सॉल्व करना है तो कैसे सॉल्व करोगे, यहीं पे करता हूँ अगला स्टेप। टू वन या टू, माइनस टू हो गया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो गया, फाइव हो गया, बारह से दो गया तो कितना आ गया, दस आ गया। तो x आ गया कितना अपने पास, दस बटे पाँच, डिवाइड कर दोगे तो फाइव टू जा टेन, एक्स इक्वल टू कितना आ गया, टू आ गया। एक्स हमारे पास कितना आ गया, टू आ गया। ओके, ये खत्म हो गया। चलो अगला देखते हैं, यहाँ होने के बाद अगला कैसे करोगे, अब y मालूम करना है, y कैसे मालूम करना है, सेम पैटर्न, अगला फॉर्मूला जो आपको पता ही होगा या y मालूम करने का, y one plus N y two, और यहाँ पे क्या आएगा, m प्लस एन आ जाएगा। अब वैल्यू पुट कर दो आप, m कितना है, हमने देखा यहाँ पे m कितना था, टू और थ्री, तो यहाँ पे लिख दिया टू थ्री, और नीचे क्या लिख दिया, टू प्लस थ्री लिख दिया। वाई वन कितना हमारे पास, वाई वन यहाँ पे दिख रहा है सेवन है, वाई वन सेवन है, और उसके बाद वाई टू कितना, माइनस थ्री, तो यहाँ पे लिख दो माइनस थ्री, ठीक है, ये माइनस थ्री हो गया। अब आगे सॉल्व करते हैं, बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। सात दूना चौदह होता है, सेवन टू जा थ्री थ्री जा नाइन होता है, थ्री टू फाइव होता है। चौदह में से नौ गया है ना, तो कितना आ गया, फाइव आ गया। तो फाइव डिवाइड बाई फाइव कितना आएगा, वन आ जाएगा, वाई इक्वल टू वन आ गया। तो बहुत आसानी से सॉल्व हो गया, सबको समझ में आ गया। एक्स और वाई मालूम करना था तो हमारे पास एक्स वाई कितना आ गया, ठीक है, वन आ गया। ठीक है, तो यहाँ पे आप चाहो तो सेंटेंस बना के भी फाइनली इसको लिखना चाहो तो लिख सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था। और अगर आपको पैटर्न समझ में आएगा तो जाहिर सी बात है आप ऐसे क्वेश्चन को बहुत आसानी से कर सकते हो। ठीक है, देखो यहाँ पे एक चीज़ है कि यहाँ पे एक्स टू और एक्स वन लो, जैसा आपके बुक में दिया है, आगे पीछे कर दोगे तो भी चलेगा, बट आपके बुक में जैसा दिया वैसे रख दो। ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो अपने बुक के हिसाब से चलिए आप, आगे पीछे से कुछ फर्क तो नहीं पड़ने वाला, बट आप जैसे बुक में फॉर्मूला दिया है उसी हिसाब से लिख दो तो ज़्यादा बेहतर है। तो फाइनल आपका आंसर क्या आएगा, हमने देखा कि हमारा जो फाइनल एक्स आंसर आया एक्स वाई कितना आ गया, हम्म, हम्म, कितना बोला, किधर गया भाई, एक्स कहाँ है, कहाँ है एक्स, ये टू है, टू और वन। ठीक है, फाइनल आंसर देयरफॉर करके लिख सकते हैं आप। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। इसके बाद आखिरी क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन देखिए आप कैसे करेंगे। ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, क्या दिया है, टेन थीटा दिया अपने पास, थ्री अपॉन फोर दिया। सेक और कॉस मालूम करना है, क्या मालूम करना है, सेक और कॉस। अभी कुछ देर पहले फॉर्मूला मैं बताया था जिसके अंदर टेन का इस्तेमाल हुआ था। ठीक है, तो टेन और सेक की जोड़ी मैंने बताया था कि टेन और सेक की एक जोड़ी है, एक फार्मूला है। तो यहाँ पे लिखोगे we know that करके, जो फॉर्मूला तो वो लिख दो, टेन जो है अपना tan theta one plus tan theta equal to किसके होता है, सेक स्क्वायर थीटा के। ठीक है, ये फॉर्मूला आपको पता है। अब वैल्यू पुट कर दो, टेन की वैल्यू कितनी है, थ्री अपॉन फोर, तो यहाँ पे लिख दिया मैंने थ्री अपॉन फोर स्क्वायर है। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे टेकिंग स्क्वायर करोगे तो ये हो जाएगा वन प्लस नाइन हो जाएगा, ये फोर का कितना होता है, फोर का सिक्सटीन हो जाएगा। अब इसके आगे जो बच्चों है ना, आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो ये सोलह का मल्टीप्लाई वन के साथ कर दोगे, क्या करना है, सोलह का मल्टीप्लाई वन के साथ ये कर दो आप, तो ये हो गया सोलह का मल्टीप्लाई वन, तो यहाँ पे आ जाएगा sixteen plus nine divide by sixteen हो गया, और यहाँ पे सेक स्क्वायर थीटा। अब सोलह और नौ कितना होता है, पच्चीस होता है, यहाँ पे पच्चीस लिख दो, पच्चीस बटे सोलह।
अब उसके बाद क्या लिखोगे, टेकिंग स्क्वायर रूट करोगे तो 25 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 25 का स्क्वायर रूट 5 होता है, 16 का कितना होता है, 4 होता है, तो ये कितना आ जाएगा, फाइव अपॉन फोर हो जाएगा, ठीक है। तो सेक कितना मिल गया अपने पास, सेक थीटा मिल गया फाइव अपॉन फोर। अपने को सेक फाइंड करना था, हमने सेक फाइंड कर लिया, पहला काम हमारा हो गया, ठीक है। और वापस चाहो तो ऐसा लिख सकते हो, sec theta equal to five upon four. अब दूसरा मालूम करना बहुत आसान है, एक झटके से मालूम कर लोगे। बोलता हूँ कैसे, यहाँ पे आपको ज़्यादा मेहनत की जरूरत नहीं, सिर्फ एक वर्ड लिखना है, वो लिख दो और सॉल्व हो जाएगा। क्या लिखोगे, अब कॉस मालूम करना है ना, तो आप क्या लिखो, एक काम करो, आप यहाँ लिख दोगे कॉस थीटा इक्वल टू किसके होता है, वन अपॉन सेक थीटा के, ये लिख दो। ये लिखने के बाद डायरेक्ट पलट दो, है ना, आप लिख दो कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर अपॉन फाइव, बस खत्म हो गया, समझे। क्योंकि आप लोगों को मालूम है कॉस सेक का इन्वर्स होता है, सेक कॉस का इन्वर्स होता है। इसी तरह साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक होता है, कॉसेक का उल्टा साइन होता है, टेन का उल्टा कॉट, कॉट का उल्टा टेन होता है। यानी जो भी सेक आएगा बस उसको पलट दो, चार को ऊपर कर दो, पाँच को नीचे कर दो, ठीक है। बस यहाँ पे फॉर्मूला उसका जो था वो फॉर्मूला लिख दो, ठीक है, बस आपका आंसर आ जाएगा। इतना इतना ही करना था आपको। ये क्वेश्चन नंबर फाइव था। अब आपको पांच क्वेश्चन दिया था, कोई चार क्वेश्चन करना था, तो हमने चारों क्वेश्चन कर दिया, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। इसके बाद हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करेंगे।